नमस्कार। तो क्विकली कुछ ईमेल मार्केटिंग के रिजल्ट्स मैं आप लोगों को शेयर करना चाह रहा था, जैसा कि Facebook, Google ads, Facebook ads और जो भी चीज़ें अभी तक मैंने करी थी उनके रिजल्ट्स मैं अपने चैनल पे शेयर कर रहा था। और उसी सीरीज़ में ये मेरा ईमेल मार्केटिंग का आ, वो है, डैशबोर्ड है, ठीक है। इसके पहले आ, मैं बता दूं कि मैं एक्टिव कैंपेन, सभी जानते होंगे, एक्टिव कैंपेन को यूज़ कर रहा था, करीब तीन चार महीने तक यूज़ करा था मैंने उसका। बहुत एडवांस सॉफ्टवेयर है ईमेल मार्केटिंग के लिए, बहुत काम करता है, अच्छा काम करता है। तो उसको यूज़ किया था मैंने, एक बेसिक प्लान था मेरे पास twenty nine dollars per month वाला, और उसको यूज़ करने के किया था मैंने। लेकिन उसके बाद मुझे लगा कि नहीं, अभी मैं अफोर्ड नहीं कर सकता twenty nine dollars per month, ठीक है। और इसलिए मैंने फ्री प्लान पे मैं शिफ्ट कर गया था, उसके फ्री प्लान पे। तो उसमें कुछ फीचर्स में लिमिटेशंस थी, इसलिए मैं फिर से ये जो आप देख रहे हैं प्लेटफॉर्म मेरे सामने, आपके सामने, ये है send in blue dot com. तो इस पर मैं शिफ्ट कर गया था <clears throat> आ, क्योंकि इसमें फ्री प्लान के साथ बहुत कुछ अच्छा दिया जा रहा था और मुझे लगा कि चलो ठीक है, आ, काम करेगा। अभी बेसिक लेवल पे जिस तरीके से हम लोग काम कर रहे हैं उस लेवल के लिए अच्छा है और काम करेगा, और ये काम कर भी रहा है। एक्चुअली हमारे पास लिमिटेशंस हैं फ्री प्लान में, देख देख पा रहे हैं आप लोग 300 ईमेल्स पर डे, है ना। और कोई बात नहीं, इतना तो हम लोग सेंड कर ही सकते हैं, और बाकी एडवांस लेवल पे जब काम करना होगा तो हम आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो इसमें कुछ कम्युनिकेशन मैंने किया हुआ था, ईमेल कम्युनिकेशन अपने यूज़र्स के साथ, तो वही मैं आप लोगों को दिखाना चाह रहा था। तो दरअसल जो लीड कलेक्शन किया था मैंने फेसबुक एड्स के माध्यम से, गूगल एड्स के माध्यम से, जो मैंने आप लोगों को दिखाया था पिछले वीडियो में, उन्हीं लीड्स के साथ ये कम्युनिकेशन मैंने किया था, ठीक है। ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे 369 कॉन्टैक्ट्स थे टोटल, थे नहीं हैं एक्चुअली 369 टोटल कॉन्टैक्ट्स हैं मेरे पास। और इसमें इनके साथ मैंने कम्युनिकेशन किया था, इनके साथ एक कोर्स का एक्सेस दिया था, और साथ ही साथ और भी कम्युनिकेशंस मैंने पहले किए हुए थे, ठीक है ना। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आ, कुछ कैंपेन्स थे जो कि मैंने वन टाइम कैंपेन सेंड किए थे, और उसका कुछ रिजल्ट आप लोगों को मैं दिखाना चाह रहा था। 369 टोटल कॉन्टैक्ट्स, और इसका एवरेज जो Open Rate है मेरे ईमेल का एवरेज, वो है 47%। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे 47.47% ये Open Rate है। Open Rate समझते हैं आप लोग, इतने लोगों को भेजा उसमें से कितने लोगों ने ओपन किया। तो इंडस्ट्री एवरेज के अकॉर्डिंग ये एक बहुत अच्छा Open Rate माना जाता है, 47 यानी कि लगभग 48%, ये एक बहुत अच्छा इंडस्ट्री एवरेज के हिसाब से अच्छा Open Rate है, ठीक है। यानी कि 100 लोगों में से 47 लोग अगर आपके ईमेल को ओपन कर रहे हैं, then it's very very good बोला जाता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे एवरेज लोगों ने जो क्लिक किया हुआ है, है ना, ये आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ uh, जो ब्लैक लिस्ट, ब्लैक लिस्ट आप लोग समझते हैं ना, यानी कि जो बाउंस हो जाता है ईमेल, है ना, उनकी बात की जा रही है। यहाँ पे दो परसेंट लोग ऐसे हैं। <clears throat> बाउंस ईमेल उस ईमेल बाउंस उस केस में होता है जब ईमेल सही नहीं होता या सर्वर की तरफ से सही रिस्पॉन्स नहीं आता, जो रिसीव रिसिपिएंट है उसके सर्वर की, की तरफ से, बहुत सारे के रीजंस होते हैं, ठीक है ना। या फिर उसका ईमेल इनबॉक्स फुल हो चुका है, बहुत सारे केसेस होते हैं। चलिए तो आगे बात करते हैं कुछ कैंपेन्स की। ये हमारे कुछ कैंपेन्स हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। यहाँ से शुरुआत हुई थी और ये कम्युनिकेशन उनके साथ मैंने किया था। अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं इस ईमेल को तो ये ईमेल कुछ ऐसा दिखता है। इसको मैंने भेजा था सेवेंटी एट लोगों को, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे सेवेंटी एट लोगों को भेजा था, उसमें से अट्ठारह परसेंट लोगों ने ओपन किया था और उसमें से नौ परसेंट लोगों ने क्लिक किया, ठीक है ना, और एक परसेंट अनसब्सक्राइब कर गया उसमें से, ठीक है। पच्चीस जुलाई 2021 का ये कैंपेन है, ठीक है। अगर आप डिटेल रिपोर्ट यहाँ पे देखेंगे तो डिटेल रिपोर्ट भी दिख जाएगा। और उससे पहले मैं आपको ईमेल दिखा देता हूँ। ऐसा कुछ ईमेल दिख रहा था वो, आप देख पा रहे हैं, ऐसा कुछ ही वो ईमेल दिख रहा था, ठीक है। ये डेस्कटॉप व्यू है और ये है मोबाइल व्यू, ठीक है, ओके। आ, तो एक रफ हैंडेडली ईमेल लिखा गया था, इसको सेंड किया गया था क्योंकि मुझे इंस्टेंटली सेंड करना था। अब डिटेल रिपोर्ट में आप देख सकते हैं कि ट्रैकेबल ओपन्स, टोटल ओपन्स, इस तरह की चीज़ें आप देख सकते हैं। सेंडिंग स्टेटस डिलीवर्ड 67 को। अब देखो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिख रही है। सॉफ्ट बाउंस, हार्ड बाउंस, समझ रहे हैं ना आप कि सॉफ्ट बाउंस यहाँ पे क्या होता है, सारी चीज़ आप, आप गूगल पे सर्च कर लेना, मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि लंबा वीडियो हो जाएगा। 78 लोगों को मैंने भेजा, उसमें से 67 को डिलीवर हुआ और उसमें से दो सॉफ्ट बाउंस हो गए, नौ, नौ जो ईमेल्स थे वो हार्ड बाउंस हो गए, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे और देख सकते हैं आप लोग ये जो रिपोर्ट्स के कुछ स्टेटिस्टिक्स हैं। चलिए तो ये था हमारा पहला ईमेल। इसके साथ हम दूसरे ईमेल के की तरफ चलते हैं जिसका हाईएस्ट Open Rate है, इसको देखते हैं हम लोग, ठीक है, ओके। <clears throat> Reports पे भी चलेंगे हम और साथ में प्रीव्यू भी करेंगे ये ईमेल क्या था। तो इसको एक्चुअली फ्री कोर्स का एक्सेस मैंने दिया था अपने यूज़र्स को और ये बिल्कुल नया, एक नए मार्केटर की तरह मैं गया था। तो ऐसे में क्या होता है कि आपके, आपका Open Rate बहुत सही नहीं होता, ठीक है, क्योंकि लोग आपको जान नहीं रहे होते हैं ना। तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, ये हमारा ईमेल था, ठीक है, जिसमें कुछ एडवांस फीचर, बहुत सारे एडवांस फीचर ये फ्री अकाउंट के साथ भी दे रहा है, जिसमें आपको पर्सनलाइजेशन जो पर्सनलाइज करते हो आप ईमेल्स को, है ना। जैसे यहाँ पे ये जो कोड देख रहे हो, ये कोड डालने से क्या हुआ कि यूज़र का नाम यहाँ पे आएगा, जो भी ईमेल का सब्सक्राइबर होगा उसका नाम यहाँ पे आ जाएगा उसके ईमेल के हिसाब से, ठीक है। इसके बाद ये मोबाइल व्यू है, आप देख सकते हैं, ये हमारा मोबाइल व्यू है। ओके, अब चलते हैं रिपोर्ट्स की तरफ, कुछ रिपोर्ट्स देख लेते हैं इसमें। Total thirty two opened and five clicked, ठीक है ना। और यूनिक क्लिक्स आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल क्लिक्स चौदह, यूनिक क्लिक्स पाँच, समझ गए ना, यानी कि मल्टीपल बार जब लोग क्लिक करते हैं उसको तो वो टोटल का क्लिक में काउंट होता है, ठीक है। टोटल ओपन्स फोर्टी सिक्स, ठीक है ना, और ट्रैकेबल ओपन्स thirty two. Trackable opens और एक्चुअली हुआ ऐसा है ना कि कुछ डिवाइसेस में ये फीचर अब आ चुका है, एंड्रॉयड में तो नहीं, शायद एप्पल में, मे बी एप्पल में मैक्सिमम डिवाइसेस में ये फीचर आ, चु, आ चुका है कि उसमें यूज़र अपने आप को ट्रैकिंग से ऑप्ट आउट कर सकते हैं, यानी कि वो चूज़ कर सकते हैं कि मुझे ट्रैक किया जाए या नहीं। तो ऐसे केस में उनको ट्रैक नहीं किया जा सकता है ना। तो उसी की बात की जा रही है यहाँ पे थर्टी टू टोटल ओपन्स हैं ट्रैकेबल जिनको ट्रैक किया जा सकता है, और फोर्टी सिक्स ऐसे ओपन्स हैं जिनको ट्रैक नहीं किया जा सकता है, ठीक है ना। और क्लिक टू Open Rate है पंद्रह पॉइंट सिक्सटी थ्री परसेंट, ठीक है ना। क्लिक टू ओपन यानी कि कितने लोगों ने ओपन किया उसमें से कितनों ने क्लिक किया, ओके। और 97 को डिलीवर हुआ था, 98 में से वन सॉफ्ट बाउंस हो गया था कुल मिला के। और ये रहा हमारा रिपोर्ट, ठीक है ना। आ, इस वाले एड्रेस से मैंने भेजा था, ये हमारा D G fast dot org ये डोमेन मैं पहले ऑपरेट कर रहा था, अभी एक्सपायर हो चुका है तो अभी इसको रिन्यू भी नहीं किया मैंने। तो ये ईमेल था हमारा, इस ईमेल से कर रहे थे हम लोग, ठीक है। तो आप भी ध्यान रखें कि जब इस तरह से कम्युनिकेशन करते हैं तो अपने जनरल ईमेल के साथ कम्युनिकेशन ना करें। अगर कोई प्रोफेशनल आपका बिजनेस ईमेल है, आपका डोमेन है, उस डोमेन से बिजनेस ईमेल को रजिस्टर करें और उसके बाद कम्युनिकेशन करें। तो बस इतना ही था, I think इसमें कवर कर चुका हूँ मैं फ़िलहाल। और लिस्ट वगैरह अगर आप देखना चाहते हैं तो थोड़ा सा वो भी मैं दिखा देता हूँ कि कुछ कॉन्टैक्ट्स मेरे जो थे, जो हैं सॉरी, और इसके अलावा जो लिस्ट है, तीन चार लिस्ट बनाए थे मैंने अलग-अलग कैंपेन्स के लिए। <clears throat> स्लो हो गया है इंटरनेट में भी, ओके। हाँ, तो यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट्स देख सकते हैं, इसमें आपको फॉर्म भी मिलेगा, लिस्ट भी मिलेगा और सारे के सारे कॉन्टैक्ट्स भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है ना। ये सारे के सारे कॉन्टैक्ट्स हैं। आ, इसके बाद लिस्ट की बात करें तो लगभग दो से तीन या चार लिस्ट होंगे हमारे पास। YouTube, YouTube audience, blog monetization and इस तरह से ये लिस्ट हो गए। और इसके बाद फॉर्म्स की बात करें तो ये है हमारे पास फॉर्म्स, दो तीन फॉर्म्स मैंने क्रिएट किए थे यूट्यूब के लिए। उसके बाद ये एक हेल्थ निश में मैं प्रोडक्ट प्रमोट कर रहा था, उसके बाद एक और ये, तो इस तरह से हमारे पास तीन लिस्ट हो गए। तो okay, thank you so much. I hope I have covered most of the things. See you, bye bye.